पटना पुलिस ने शराब का सेवन करते पांच लोगों को गिरफ़तार किया है मामला गरदनी बाग थाना छितर के राजपुताना का है जहां बीती रात शराब का सेवन कर रहे पांच लोगों को पुलिस ने गिरफ़तार किया है इन लोगों के जब जाच की गई तो शराब पीने की पुस्टी हुई जिसके बाद पुलिस पांचों को गिरफतार कर थाने ले आई है फिलाल पुलिस गिरफतार पांच लोगों को करोना जाच के लिए गरदनीवाग अस्पताल ले गई है गर्जनिवाग थाना परभारी की माने तो बीती रात पांचों शराब के नसे में धुत मिले थे जिसके बाद इन सबों को गिरफतार किया गया था साथ ही कहा कि इन लोगों ने शराब कहां से मंगवाई थी इसके भी जानकारी जुटाने में पुलिस लगी है वहां से दारू भी बरामद हुई है चार एरिष्टो क्रेट का बोतल बरामद हुआ है एक ब्लेंडर स्प्राइड की फुल बोतल बरामद हुई है और एक ब्लेंडर स्प्राइड की खाली बोतल भी बरामद हुई है तो पांचों को फिर हम लोग ब्रेथ हनलाजर से जांच करवाए तो उसमें से दारू पीने की पुष्टी भी हुई है इस प्रकार से यह सभी राजपुताना के रहने वाले हैं उसमें से एक ननकुशिंग है वो पुराना अपने जवाने के ठीकेदार हैं एक स्वनभाद्र क द्रभांगा के छपरा के और बाकी लोग यहां के है उसमें से यह पकड़ा गया है वो को मोहन बस सर्विस का मैनेजर है एक ब्यक्ति जो पकड़ा गया है मुकेश कुमार वो अपने को न्याइक कार से जड़ा हुआ पदाधी कारी बता रहे हैं तो पुलिस हर एंगल से जांज कर रही है कहां से सराव लाया गया इस मुंदु पर भी पुलिस चानविन कर रही है और हम लोग वायार करके उनको जेल भेज सब्सक्राइब इस ने रूज के प्रस्तुत करता है सिटी सेंटर दा कम्प्लीट मल्टी ब्रांड मेंस्वेर शोरूम सुभास चौक दर्भंगा ली एक सक्लूसिव शोरूम सुभास चौक और दैने कॉमी तांजीन न्यूस पेपर दर्भंगा